नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। नवरात्रि के पावन पर्व शुरू हो चुका है और हमारे हिंदू धर्म में नवरात्रि को बहुत ही धूमधाम से मनाते हैं। नवरात्रि में पूजन पाठ व्रत ये बहुत ही नियम पूर्वक किए जाते हैं और ऐसे भी मान्यता है कि नवरात्रि के दौरान कुछ भी माता रानी के लिए पूजा पाठ करते हैं, व्रत करते हैं, उनके लिए जो भी उपवास व्रत रखते हैं तो सभी प्रकार की मनोकामना की पूर्ति होती है, क्योंकि नौ दिनों तक माता रानी इस पृथ्वी पर आ जाती है और अपने भक्तों के सभी प्रकार के मुरादे को पूर्ण करती हैं। जो नौ दिन है माता रानी के नौ स्वरूप की विशेषकर पूजा अर्चना करने का दिन होता है। तो नवरात्रि में घर में ले आए, यह एक चीज गरीबी भूल जाएगी आपके घर की रास्ते। जी हाँ, नवरात्रि में कुछ ऐसे चीजें हैं जिसे घर में ला करके रखने से माता रानी बहुत ही प्रसन्न होती हैं और अपने भक्तों के सभी प्रकार के जो मुरादी हैं मनोकामना से पूर्ण करती हैं। वीडियो को ध्यान से देखना, आज की जो वीडियो का विषय है बहुत ही सुंदर है। अगर आज के वीडियो मिस कर दिए तो फिर आप बाद में गरीब की गरीबी रह जाओगे। कहने का मतलब है कि धन संपदा प्राप्त करने का नवरात्रि में जबरदस्त पावरफुल चीज बता रहा हूँ। जरूरी नहीं है कि नवरात्रि के प्रथम दिन ये खरीद करके लाएं, आप चाहते हैं तो किसी भी दिन नवरात्रि के दिन में आप इसे खरीद करके अपने घर में ला करके स्थापित कर सकते हैं। अब के दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होंगे, साथ ही साथ नवरात्रि से जुड़ी बहुत सारे जानकारी बताऊंगा। वीडियो को ध्यान से देखना। मैं हर दिन बोलता हूं कि माता रानी नवरात्रि में माता रानी जो सेविका होती हैं हमारे घर के द्वार पे नौ दिनों तक आती हैं। हम कितना पूजा करें, कितना पाठ कर रहे हैं माता रानी के लिए, हम कौन सी भोग लगाए हैं माता रानी को प्रसन्न करने के लिए, हम अपने घर में कौन सी वस्तु घर में खरीद करके लाएं, ये सारे जानकारी की सूचना माता रानी को उनके सेविका देती हैं। जी हाँ, आपने देखा होगा गाँव में जब अगर ग्रामीण इलाकों से होंगे या फिर शहर में रहते होंगे तो जो मुख्य मंदिर होता है माता रानी का, या फिर ग्रामीण इलाकों में रहते तो सभी लोग आपस में सामाजिक स्तर पर माता रानी का एक प्रकार के <clears throat> मूर्ति का स्थापना कराते हैं। तो जो मुख्य स्थान है वहां से सभी सेविका माता रानी की गांव में घूमती हैं, शहरों में घूमती हैं और कौन कितना पूजा कर रहे हैं, कौन कितना पाठ कर रहे हैं, कौन कितना भक्ति कर रहे हैं, उसके अनुसार माता रानी को जाकर के उनके सभी कर्मों को बताते हैं और फिर माता रानी जाने से पूर्व हमारे कर्मों को, हमारे भक्ति को देखते हुए हमें आशीर्वाद प्रदान करती हैं, ज्ञान प्रदान करती हैं। इसलिए नवरात्रि के समय में सोना नहीं चाहिए, नवरात्रि के समय में हमें भूल करके शराब वगैरह का सेवन नहीं करना चाहिए, लहसुन प्याज जो ये तामसिक चीज कहे गए हैं इनका परित्याग कर देना चाहिए। तो नवरात्रि में कौन सी ऐसी चीज है जिसे हम घर में खरीद करके लाएं जिससे हमारे घर में अन्न धन की बढ़ोतरी हो, सारे जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। देखिए, प्राचीन ज्ञान चैनल का मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना। आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं, आप हमारे व्यूअर्स नहीं बल्कि आप हमारे परिवार के हिस्से हैं, परिवार के सदस्य हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में बिल्कुल ही पूछें। ऑनलाइन आने पर हमारे द्वारा या हमारे टीम के द्वारा बिल्कुल ही आपकी मदद की जाएगी। अगर हमारे वीडियो को देख करके किसी एक भी व्यक्ति का भला होता है तो हम अपने आप को सौभाग्यशाली समझते हैं, हम, हम अपने आप को किस्मत वाले समझते हैं। क्योंकि दो, दोस्तों हम बताना चाहेंगे हमारे इस चैनल में व्यूज आए या ना आए, सब्सक्राइबर बढ़े या ना बढ़े, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर हमारे वीडियो को देख करके किसी एक भी व्यक्ति का भला होता है तो हमें भी पुण्य की प्राप्ति होती, हमें भी सौभाग्य की प्राप्ति होता है, हमें भी अच्छे लगते हैं। क्योंकि अगर हमारे बताए जानकारी से किसी एक भी, भी व्यक्ति का भला हो रहा है तो हमें भी पुण्य की प्राप्ति होता है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा नवरात्रि में हमें कौन सी चीज लाना चाहिए। तो अगर आप इस प्रकार की जानकारी में इंटरेस्ट रखते हैं तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखना। हमारे धर्मशास्त्र कहते हैं आप में से अधिकतर ऐसे लोग हैं जो कि विदेश यात्रा करना चाहते हैं, या फिर आप में से ऐसे लोग हैं जो कि हमारे हिंदू धर्म में कहे गए तीर्थों की यात्रा करना चाहते हैं, चार धाम की यात्रा करना चाहते हैं। लाख प्रयास करने के भी बाद आपकी मनोकामना पूर्ण नहीं हो पा रहे हैं, तो आप जो है नवरात्रि के समय में ध्वजा घर में खरीद करके लाएं, इसे माता रानी को समर्पित कर दे और नवमी के दिन इसे किसी भी देवी मंदिर में जा करके इसे आप चढ़वा देना या फिर मंदिर में जा करके इसे समर्पित कर देना। बिल्कुल ही आपकी विदेश यात्रा है या फिर चार धाम की यात्रा करना चाहते हैं, वह यात्रा मंगलमय हो जाएंगे। चाह करके भी वह यात्रा पूर्ण नहीं हो पा रहे हैं, यानी कि समय नहीं बना पा रहे हैं, आपके समय बन जाएंगे। आर्थिक कष्टों से मुक्ति पाने के लिए अब आप में से अधिकतर ऐसे लोग हैं जो कि बोलते गुरुजी हम धनवान बनने के लिए क्या करें। तो नवरात्रि के समय में सुनिए, अगर आर्थिक कष्ट से आप मुक्ति पाना चाहते हैं तो चांदी की कोई भी कुछ भी सामग्री ला करके देवी माता को समर्पित करना। नवरात्रि के समय में चांदी से बने कोई भी सामग्री ला करके माता रानी को समर्पित करना और इस चांदी से बने हुए जो सामग्री आप ला करके समर्पित करेंगे तो दसवें दिन आपको इसे गंगा जल से स्नान कराने के बाद लाल कलर की कपड़े या फिर चांदी की डिब्बी अगर आपके पास में है तो पांच चावल के साथ में पांच गोमती चक्र, पांच जो आपने कौड़ी रखे हैं उसमें डाल करके आपको इसे रख सकते हैं। फिर चाहते हो तो चांदी की जो आपने पात्रा माता रानी को भेंट किए हैं वो लाल कलर के कपड़े में बांध करके धन तिजोरी में रखे, उत्तर दिशा में रखे, आपके घर में पैसा आने का सभी मार्ग खुल जाएंगे। ऐसा कहते हैं कि इस उपाय से दरिद्र से दरिद्र व्यक्ति भी धनवान बन सकते हैं। आप में से ऐसे लोग हैं जो कि आरोग्य पाना चाहते हैं तो नवरात्रि के प्रथम दिन से लेकर के अंतिम दिन तक कभी भी गाय का घी ला करके रखें, बिल्कुल ही गाय का घी ला करके रखें और इनके जोत जलाएं और माता रानी की जो बीज मंत्र कहे गए हैं, जैसे कि या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः, इस मंत्र का ध्यान करते हुए माता रानी की बीज मंत्र ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडायै विचे, ये बीज मंत्र का जाप जरूर करना है तो आपको आरोग्य मिलेंगे, आपकी जो बीमारी वह दूर होते हैं। अब इधर सुनना, आप में से ऐसे लोग हैं जो कि स्वयं की घर चाहते हैं तो मिट्टी का छोटा सा घर खरीद करके लाना है। मिट्टी का छोटा सा आप स्वयं की घर भी बना सकते हैं, ये बना करके माता रानी को समर्पित करना है। तो नवरात्रि के बाद स्वयं आपके पास घर होंगे, कुछ दिनों के बाद आपकी जो मनोकामना मनोकामना की पूर्ति होगा। नौकरी में पदोन्नति चाहते हो तो तीन नारियल ला करके पहले घर में रखें और नवमी के दिन इसे मंदिर में जा करके आपको चढ़ा करके आ जाना है। तो स्वयं आप देखना आपकी पदोन्नति हो जाएंगे। आप में से अधिकतर लोग हैं जो कि आकर्षण बढ़ाना चाहते हैं तो धूप, सुगंध, अगरबत्ती, रुई या फिर चमकीली जो सामग्री है ये खरीद करके माता रानी को समर्पित करें।
चलिए मैं आप लोगों को अपार धन संपत्ति प्राप्त करने के लिए एक जबरदस्त गुप्त प्रयोग बता रहा हूं। तो अपार धन संपत्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो नौ दिनों में आपको किन्नर से एक एक रुपए पैसे मांग लेना है। देखिए बड़ा मुश्किल से किन्नर पैसे देते हैं क्योंकि उनकी जो दुआ होती है उसमें काफी दम होते हैं। अगर आपको कोई किन्नर अच्छे संपर्क के हैं, आपसे अच्छे बनते हैं, तो नौ किन्नर से आपको एक एक रुपए का सिक्का लेना है और आपको इसे गंगा जल में धोने के बाद नवरात्रि के समय में ही आपको अपने तिजोरी या पर्स में रखना है। आजीवन आपके घर में पैसों की कमी नहीं होगा। आप चाहते हैं तो मौली धागा भी इस दिन खरीद करके नौ गांठ लगा दीजिए। नौ गांठ लगाने के बाद इस धागा को नौ मनोकामना बोलते हुए, नौ दुर्गा का ध्यान करते हुए, नौ प्रकार के मनोकामना बोलते हुए नौ गांठ लगाना और नौ दुर्गा माता को इसे समर्पित कर देना है, यानी कि भेंट कर देना है। तो नौ प्रकार की आपकी इच्छा की पूर्ति होता है। आप चाहते हो तो कमल पर विराजमान माता लक्ष्मी की तस्वीर भी ला सकते हैं। इसे धन समृद्धि घर में बढ़ती है, सौभाग्य की प्राप्ति होती है। लेकिन एक बात का विशेष ध्यान रखना, इसे आपको उत्तर दिशा में लगाना। आप चाहते तो नवरात्रि के किसी भी दिन में सोलह श्रृंगार खरीद करके ला सकते हैं। ऐसा माना जाता है जो भी व्यक्ति अपने जीवन काल में चाहे एक ही बार क्यों ना, चाहे जो भी माता बहनें जीवन काल में चाहे एक ही बार क्यों ना माता रानी को अगर सोलह श्रृंगार चढ़ा दें तो ऐसे व्यक्ति की जो पारिवारिक जीवन में अशांति है, ऐसे व्यक्ति को अगर पारिवारिक जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानी वह परेशानी समाप्त हो जाते हैं। अगर कोर्ट कचहरी का मामला चल रहे हैं या फिर वाद विवाद बढ़ चुके हैं, डिवोर्स होने का खतरा है, तो सोलह श्रृंगार माता रानी को चढ़ा देना बिल्कुल ही बिखरते परिवार बन जाएंगे, यानी कि माता रानी बर्बाद होने से बचा लेती हैं। नवरात्रि में आप जो चांदी के सिक्के लाइए, इसे बहुत ही अच्छा माना जाता है। मोर पंख, शास्त्रों में मोर पंख को बहुत ही शुभ माना गया है। नवरात्रि में माँ सरस्वती के जो प्रिय मोर पंख है, अगर घर में ला करके स्थापित करते हैं तो आपके घर में जितने भी विद्यार्थी हैं उनके पढ़ने लिखने की जो क्षमता है वो तीव्र हो जाती है। मोर पंख ला करके घर में स्थापित करके रखने से ये घर से नकारात्मक ऊर्जा को भगाने का काम करते हैं। घर में एक प्रकार के पॉजिटिव वातावरण ये कर देते हैं, घर में नकारात्मक शक्ति को सोख लेते हैं, अपने अंदर में स्वयं समाहित कर लेते हैं और आपके घर में लगा वास्तु है उसे भी भगाने का काम करते हैं। आप कुछ करें ना करें, लेकिन नवरात्रि के समय में केले का पौधा अपने घर में जरूर लगाना। नवरात्रि में अगर कोई भी व्यक्ति केले का पौधा अपने घर में लगाते हैं, आंगन में लगाते हैं, पूजन करने के बाद अगर रोज इसमें जल चढ़ाते हैं तो ऐसा माना गया है ऐसे व्यक्ति को धनवान बनने से, गुणवान बनने से दुनिया की कोई भी शक्ति नहीं रोक पाते। और भी कुछ सामग्री है जिस नवरात्रि में आपको अवश्य लाना चाहिए, जैसे कि चांदी की कछुआ है। अगर आपके पास थोड़ा बहुत पैसे हैं तो चांदी की कछुआ अपने घर में जरूर लाइए। चांदी की कछुआ घर में ला करके स्थापित करने से हमारे घर में सुख, शांति, वैभव एवं धन्य धन की वृद्धि होती है। चांदी की कमल स्थापित कर सकते हैं घर में ला करके, या फिर नवदुर्गा माता को समर्पित कर सकते हैं। नवदुर्गा माता को चांदी की कमल लाइए और समर्पित कर दीजिए। इसके बाद आप जो दसवीं तिथि को ये कमल आप अपने धन स्थान पे रखना। ऐसा माना जाता है कमल के जितने भी पंखुड़ियां होती हैं उतने ही आपको एक प्रकार के हम बोल सकते हैं राह, यानी कि रास्ता। कमल में जितनी पंखुड़ी होंगी उतने राह से आपको धन की प्राप्ति होगी, यानी कि आठ पंखुड़ी हैं तो आठ मार्ग से आपको धन प्राप्त होंगे, कुछ भी मार्ग हो सकते हैं। आप चाहते तो घर में त्रिशूल भी खरीद करके ला सकते हैं। जो लोग शत्रु से परेशान रहते हैं, तीनों प्रकार के शूलों से बचना चाहते हैं, त्रिशूल का मतलब क्या, तीन प्रकार के शूलों का बना हुआ जो पात्र है, एक प्रकार के हम बोल सकते हैं धातु, हम इसे त्रिशूल बोल सकते हैं, किसी भी चीज से बनवा सकते हैं। तो त्रिशूल ला सकते हैं, त्रिशूल चांदी का लाते हैं तब भी इसे उत्तम माना जाता है। आपके शत्रु आपको अनावश्यक परेशान करते हैं, परेशान करना बंद कर देंगे। आप चरण पादुका भी ला सकते हैं। जो व्यक्ति धनवान बनना चाहते हैं, गुणवान बनना चाहते हैं, सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं, ऐसे व्यक्ति को नवरात्रि के समय में माता रानी को चरण पादुका जरूर भेंट करना चाहिए। जो साधक वर्ग हैं, जो लोग साधना करते हैं, नित्य साधना करना चाहते हैं, मंत्र सिद्ध करना चाहते हैं, भूत भविष्य वर्तमान जैसे जो सिद्धियां हैं इनको प्राप्त करना चाहते हैं, जीवन में धार्मिक कार्य करना चाहते हैं, पुण्य की बढ़ोतरी करना चाहते हैं, मन में कोई कामना नहीं, केवल भक्ति प्राप्त करना चाहते हैं, ऐसे व्यक्ति माता रानी को चरण पादुका जरूर भेंट करे। चरण पादुका भेंट करने के बाद दुनिया, दुनिया की वह हर चीज आपको प्राप्त हो जाते हैं, जो चीज साधु संत को भी कठोर भक्ति तपस्या करने के बाद भी नहीं मिल पाती। ये गुप्त में जानकारी बता रहा हूँ। माता रानी की चरण पादुका आपको उन्हें चरण पादुका के स्वरूप में भेंट करना है। जो भी मनोकामना, मनोकामना की पूर्ति होता है, सिद्धियों की प्राप्ति होता है। चांदी की कटोरी, चांदी की चम्मच ला सकते हैं। नवरात्रि में माता रानी को कटोरी में भोग लगा दीजिए, चांदी की चम्मच से आप जो है उन्हें आचमनी करा सकते हैं, माता को भोग लगाने के लिए, आचमन करने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। ये सब करें न करें, लेकिन एक उपाय और मैं कह रहा हूं, नवरात्रि में मैं फ्री का उपाय बता रहा हूं, ये चीज जरूर ले आना। देखिए माता रानी किससे प्रसन्न होती हैं, माता रानी प्रसन्न करने के लिए इनके कई उपाय बताए गए हैं, लेकिन नवरात्रि के नौ दिन में से किसी भी एक दिन, अगर सप्तमी के दिन में अगर गुड़हल की फूल ले आते हैं, ध्यान से सुनिए, गुड़हल की कौन सी फूल लाना, जो रेड कलर का फूल होता है जिसमें जिभुआ निकली हुई होती है, इस प्रकार के आपको फूल लाना होता है। और इस फूल की इक्कीस की संख्या में माला आपको बनाना है, इक्कीस की संख्या में माला बनाना है। नवरात्रि के सप्तमी तिथि को अगर आप माता काली को चढ़ा देते हैं तो बिल्कुल ही आपकी जो भी मनोकामना हो वह मनोकामना की पूर्ति होती है। बिल्कुल हम एक सौ एक परसेंट स्टाम्प पेपर में लिख के गारंटी दे सकते हैं। ये उपाय करने के बाद आपकी कामना पूर्ण होने से दुनिया की कोई शक्ति नहीं रोक पाएंगे। लेकिन हाँ, अगर किसी कारणवश नवरात्रि की आप सप्तमी तिथि पे नहीं कर पाते तो नवरात्रि के किसी भी दिन में आप माता रानी को जो गुड़हल की होती हैं, लाल कलर की गुड़हल होती हैं, इसके पुष्प की माला बना करके रात आठ बजे के बाद नौ दुर्गा माता को समर्पित कर देना, पहना देना। आपकी इच्छा पूर्ण होने से एक महीना के भीतर में आपकी बड़ी सी बड़ी इच्छा की पूर्ति होगा। हम भी स्टाम्प पेपर में लिख के गारंटी दे सकते हैं। लेकिन भाव के साथ, श्रद्धा के साथ, सच्चे आपकी जो मनोकामना है, आप गरीबी से जूझ रहे हैं, अब आपके जीवन परेशानियों में भरे हुए हैं, तब ये उपाय अवश्य करना, आपको हंड्रेड परसेंट लाभ मिलेंगे। फ्री का उपाय है। आशा करता हूँ प्राचीन ज्ञान चैनल में जितने भी हम जानकारी बताते हैं, ये जानकारी आपके जीवन में कल्याणकारी साबित जरूर होते होंगे।
मंगलमय साबित जरूर होंगे। अगर आप मंगलमय साबित जरूर होते होंगे। अगर आप भी माता रानी को मानते हैं, माता रानी के प्रति तनिक भी आस्था है, विश्वास है, तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखना, वीडियो को लाइक करना, इसे अपने दोस्तों यारों में आगे जरूर शेयर करना। हो सकता है अगर आप इस वीडियो को शेयर करें और अगर कोई व्यक्ति गरीबी से जूझ रहे है, इस वीडियो को देखने के बाद अगर उपाय करें उनकी गरीबी मिट जाए, कंगाली मिट जाए या फिर पारिवारिक कलह वो भी दूर हो जाए। तो जो आप वीडियो शेयर करते हैं किसी की जिंदगी को बर्बाद होने से भी बचा लेते हैं। समाज कल्याण के लिए इस वीडियो को आगे जरूर शेयर करना। आज की जानकारी पर समाप्त करता हूं। दर्शकों कैसा लगा आज की जानकारी हमें जरूर बताना। जय माता दी।